और रूक रूक़ भई पहले मैं जोंगा अगल रूको तो सही यार मैं हूँ मोलबी मैंने इदनमाज भी पढ़ानी है पहले मैं जाओंगा इदनमाज आप दो दिन लेट है वह भाई त्यार ये तो अभी से शुरू है न अए चलो पिर रिकटे चलेंगे अब रुको रुको स इसको सलाई मारो, इतना छोटे से काउम के लिए तू आ गिया, कर दो, ठीक है, ठोड़ धीर बाद मेरा, ये मेरा नया सूट है, ये भी सलाई कर के दो, सलाई का पता है तुमें, कितनी है, पांच हजार, पांच हजार, ठीक है, दे दूगा, आप सूट सीके दो, उधर लाइन उस्ताद ये कैसा अपया अभे अभे राश्चा ए तीन तीन बंदू की एक साथ ना पलेनी पड़ को यार कपड़े खराब कर देना के नर ती पहले करेंग आप पहले से बहुत कपड़े पडब है प्हुसा है आपने फिर इतने ले लिए कौन सी हेगा एंगे और कौन सब्सक्राइब कोई से लेंगे अब यह dairy सीजनें कमाने का कार लेनी है कार ठीक है न देखते हैं यह तो होगी रेडी हाँ उसाद मेरी सलवार सीधी है अब यह लो कितने पैसे हैं इसके इसके 500 500 500 यह रखो हजार हजार पाइशो सिलही पाइशो एदी नहीं भाई जान तुम्हारा रेट सुनके यह फिर से फटकी है अब यह पकड़ो कि कपड़े भूइपन ले लियाए इस बार तो हुआ ऐसी लेंगे तो पता चलेगा अबैज की लेंगे सीजन फुल लगाना टाइट dog वोगे के वोड़ो स्टाग इतने सारे कपडे पड़े ये सीने भी हम अभे या दो रात हुं से नीगत Sumay फिर बीस सप्ड़े जाहें क्या करेंगे उस दाथ मैने का कपड़े ले लो आपको गड़ी का आई आप मारेंगे मारेंगे साथ में गसीटेंगे हम देए इसका मतलब है अब मुझे प्लैन भी अपनाना पड़ेगा ओ यार ये क्या दुकान बंद ओ मेरी जलवा इत पे क्या आप कच्छा पहनूगा मैं यार ये दर्जी कहां गया मेरे भी कपड़े इसके पास थे यार भाई दर्जी किदर गया पता नहीं यार ओ यार अब हम कहां ढूड़ेंगे इसको मुझे ये मामला कुछ गड़बाड लग रहा है ओ ग्यों रज़ किया हुआ यहां पे दर्जी कहां किया ये ओ दर्जी मस्जिद में है ओ चले उस्पास चलो मस्जिद चलते हैं फिर पता आप लोगों को कपड़ों की पड़ी हुई है क्याम आताने वाली है अल्ला अल्ला करो, इबादत करो, कबर की तियारी करो, कबर में कपड़े नहीं, तो गज कफन लेके जाना है वो सब ठीक है, हमें ये बताओ, हमारे कपड़े अब सिले हैं के नहीं अल्हा के बंदे इबाद्तों का महीना है इबाद्तें करो छोड़ो कपड़ो को कपड़े आपके नहीं सिले मैं तकाफ में हूँ मेरी इबादत का टाइम है हटो मेरे रास्ते से हुआ हाँ हाँ तू